सो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने मोबाइल में ही पावर पॉइंट की स्लाइड कैसे बनाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर पर जाना होगा और प्ले स्टोर पर जाकर आपको ये वाली एप्लीकेशन जो है वो सर्च करना होगी, जिसका नाम है W P S Office free office suite for Word P D F Excel. इसके अंदर वर्ड पी डी एफ और पीपीटी को सबको ये सपोर्ट करता है। तो इसको आपको डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से हम इसको ओपन कर लेंगे और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। देखिए, जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको प्लस बटन दिखेगा। प्लस बटन पे क्लिक करेंगे आप और जैसे ही प्लस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्रिएट न्यू का ऑप्शन आप देख सकते हैं और पहला ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है डॉक्यूमेंट। ये जो ब्लू कलर का आपको डब्ल्यू दिख रहा है, इसका मतलब है
त्यांचा अपघात झाला. पहाटे पाच
कि ये आपको वर्ड के डॉक्यूमेंट बनाने में मदद करेगा, जैसे कि रेज्यूम, लेटर, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और अदर चीज़ें, सर्टिफिकेट्स वगैरह।
शनी मंदिराजवळ ही येथल्या
और दूसरा जो ऑप्शन देख रहे हैं आप, वो आपको प्रेजेंटेशन यानी कि पीपीटी बनाने में हेल्प करेगा।
या व्यक्ती
तो हमें इसी ऑप्शन की ज़रूरत है, तो सेकंड ऑप्शन पर हम जाएंगे।
सद्य परिस्थितीत आरोग्य सुविधा आणि
देखिए, जैसे आप सेकंड ऑप्शन पे आएंगे तो यहाँ पर आपको न्यू प्रेजेंटेशन ऊपर देख सकते हैं आप, न्यू प्रेजेंटेशन पे आप आ चुके हैं और यहाँ पे आपको अलग-अलग जो है वो डिज़ाइंस ये दे रहा है कि आपको क्या बनाना है। और सबसे पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं ब्लैंक, जो प्लस साइन आ रहा है यहाँ पे, ये ब्लैंक दिया हुआ है। ये इसका मतलब आपको कोई भी डिज़ाइन अभी चूज़ नहीं करना है, कोई भी टेम्पलेट वगैरह आपको नहीं लेना है, तो आप यहाँ पे ब्लैंक पे भी जा सकते हैं। फिर दूसरा आपको दे रहा है एजुकेशन, एजुकेशन से रिलेटेड आपको बनाना है तो उस पर आप जा सकते हैं। बिजनेस रिपोर्ट आपको दे रहा है नीचे, work report, business, nature, simple and minimal, education, album, तो ये अलग-अलग टेम्पलेट होते हैं। बाकी अभी आप आ, बिल्कुल बेसिक पीपीटी बनाना चाहते हैं तो आप सबसे ब्लैंक लें, सबसे पहला ऑप्शन, तो ब्लैंक पे क्लिक करेंगे हम। अब देखिए, जैसा कि आपने कंप्यूटर में चलाया होगा, एम एस ऑफिस के अंदर आपने पावर पॉइंट की स्लाइड्स बनाई होंगी, तो उसी तरीके के आपको ऑप्शंस यहाँ पे मिल चुके हैं। ये आपके सामने जो double tap to add title, ये आपकी स्लाइड है, इसके अंदर आप लिख सकते हैं, इमेज डाल सकते हैं और वो सारे ऑप्शन आपको हैं। और यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्लाइड अगर और भी ऐड करना है, जैसे अभी आप आपके पास एक ही स्लाइड है, तो अगर आप और भी स्लाइड ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ प्लस पे क्लिक करें। ये जो प्लस बटन है नीचे स्लाइड और प्लस बटन दिया हुआ है, उस पर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपको लेआउट और ये और भी स्लाइड्स आ चुकी है। तो ये आपका लेआउट भी पूछेगा कि आप स्लाइड का लेआउट क्या रखना चाहते हैं। तो जैसे कि पहला ऑप्शन दे रहा है title slide, title and content, दूसरा है section header, two column content, compare title only और ब्लैंक। तो अगर आप चाहते हैं कि ब्लैंक स्लाइड आपको जोड़ना है या फिर सिर्फ आपको टाइटल रखना है तो टाइटल ओनली आप ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने आपको दो स्लाइड ऐड कर दी। तो इसी तरीके से मैं आपको पांच स्लाइड ऐड करके बता देता हूँ। प्लस पे हम क्लिक करते जाएंगे और टाइटल ओनली रख दिया हमने, फिर प्लस पे क्लिक कर देंगे। फिर हमने चाहा तो कुछ और लेआउट ले लेते हैं हम, जैसे कि हम अलग ये इमेज वाला लेते हैं एक, इसमें आपको पिक्चर भी हम जोड़ सकते हैं। एक और स्लाइड मैं जोड़ देता हूँ। देखिए एक और स्लाइड हम टाइटल ही ले लेते हैं। तो ये मैंने आपको पांच स्लाइड आपको इसमें जोड़ के बता दिए। ऐसे आप अपने हिसाब से और भी बढ़ा सकते हैं, घटा भी सकते हैं। अब जैसे कि पहली स्लाइड पे आते हैं हम, तो पहली स्लाइड पे जो आपको ये डबल टैप जो आपको बोल्ड लेटर में दिख रहा है यहाँ पर, जैसे मैं आपको सेलेक्ट कर लिया, इस पर क्लिक करेंगे तो ऐसे डॉट्स आ जाएंगे चारों तरफ इसके। इन डॉट्स की मदद से आप इनको इसको रिसाइज़ कर सकते हैं, इस टेक्स्ट बॉक्स को आप रिसाइज़ कर सकते हैं। और नीचे वाले आप पे बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो उसको भी आप रिसाइज़ कर सकते हैं। तो पहले यहाँ पर आपको, और अगर इनमें से कोई भी बॉक्स आपको हटाना है तो उस पर आप एक और बार क्लिक करेंगे तो आपको ये डिलीट का जो बॉक्स है वो मिल जाएगा, या फिर उसमें आपको कुछ और लिखना है तो आप एडिट कर सकते हैं, और बाहर कहीं भी क्लिक करेंगे तो वो चीज़ हट जाएगी। तो डबल टैप पे हम यहाँ पे डबल टैप कर देंगे तो आप लिख सकते हैं डायरेक्टली। डबल टच करा हम तो आप लिख सकते हो यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे हम जैसे कुछ भी स्लाइड बना रहे हैं कि कोरोना से, देखिए, और आप कैपिटल वगैरह का ध्यान रख सकते हैं हम, कोरोना से बचने बचने के उपाय। तो जैसे हमने ये स्लाइड हम बना रहे हैं कोरोना से बचने के उपाय के बारे में, तो हमने वो यहाँ पर जो इसका रख दिया है टाइटल हेडिंग। अब यहाँ पे भी हम कुछ ऐड कर देते हैं इसमें। यहाँ पे हम इसे लिख देते हैं इंडिया फाइट्स corona, India fights corona करके हम यहाँ पे ये हमने डाल दिया है। और इसको हम उठा भी सकते हैं और नीचे ऊपर नीचे भी कहीं भी स्पेसिंग हम दे सकते हैं। तो ये हमने एक इंट्रोडक्शन बनाया। अब इसको और आगे बढ़ाते हैं हम। तो क्या क्या उपाय हैं वो हम अगली स्लाइड्स में बताएंगे एक एक करके। जैसे कि सबसे पहला यहाँ पे हमने जैसे टाइटल में लिख देंगे। हमेशा पावर पॉइंट स्लाइड्स के अंदर ज़्यादा डिटेल्स नहीं दी जाती है, ओनली मेन पॉइंट जो बुलेट पॉइंट होते हैं, सबसे मुख्य पॉइंट वो आपको देना होता है। ज़्यादा आपको टेक्स्ट इसमें लिखना नहीं है, पूरा टेक्स्ट से इसको भरना नहीं है लिखा लिखावट से। तो सिर्फ आपको मेन मेन पॉइंट्स पे बात करनी है। जैसे सबसे ज़रूरी क्या है इसमें, सबसे ज़रूरी पॉइंट वो जो है कि आप स्टे एट होम, आप घर पे रहिए, कहीं भी आपको जाने की आवश्यकता नहीं है आपको, क्योंकि लॉकडाउन भी चल रहा है तो आपको ये सारी चीज़ जो सरकार के नियम हैं उनको फॉलो करना होगा। तो स्टे एट होम हमारा जो है वो बुलेट पॉइंट हो गया सबसे नंबर वन, कि आपको घर पे ही रहना है और किसी से मिलना नहीं है। तो इससे रिलेटेड अब हमें यहाँ मान लें कि आपको इमेज भी इंसर्ट करना है, इस इस पॉइंट को जो जस्टिफाई करे वैसी आपको इमेज डालनी है। तो हम इसके लिए गूगल क्रोम पे जाएंगे और गूगल क्रोम पे जाने के बाद हम यहाँ पर सर्च कर लेंगे स्टे एट होम और सर्च कर लिया हमने। फिर यहाँ पे हम इमेज पे चले जाएंगे। ये देखिए हम इमेज पे आ चुके हैं। तो यहाँ पर जैसे भी इमेज आपको चाहिए आपके अकॉर्डिंग आप सर्च कर सकते हैं। जैसे ये वाली इमेज हमें ज़्यादा सूटेबल लग रही है तो इसे हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे, विज़िट कर लेंगे इस साइट को। देखिए साइट्स जो है वो ओपन हो रही है और इस पर हम इमेज पे टच करके रखें तो फिर डाउनलोड इमेज ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा। ये देखिए इमेज डाउनलोड हो चुकी है। अब हम वापस से हमारे पावर पॉइंट स्लाइड पे आ जाएंगे। तो पहली स्लाइड जैसे कि मैंने बताया कि आपको ये हेडिंग हमने डाल दिया है यहाँ पे कंटेंट, और दूसरी स्लाइड पे हमने एक टाइटल डाला है स्टे एट होम। अब यहाँ हमें यहाँ पे पिक्चर जो इंसर्ट करना है तो आप नीचे देख सकते हैं जस्ट सेकेंड नंबर की स्लाइड के जस्ट नीचे पिक्चर का ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पे पिक्चर पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ से आपकी जैसी जो डाउनलोड की हुई है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट करके ओके कर देंगे तो और इसको हम रिसाइज़ कर देंगे।
ताकि हमारा टाइटल भी दिखे, और इसको यहाँ से बढ़ा देंगे हम। और इस टाइटल को हम जो क्या है इसको सेंटर में ले लेंगे। देखिए जैसे ही हम इस टाइटल को उठाते हैं तो आपको ये सेंटर में अलाइन करने के लिए रेड लाइन क्रॉस करके बताता है। और इस इमेज को भी हम थोड़ा जो है सेंटर में ले लेंगे। तो स्टे एट होम का हमने ये बना लिया है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम। अब दूसरा उपाय क्या है? सबसे पहला तो हमने कर लिया स्टे एट होम, लेकिन जैसा कि हमें कुछ ना कुछ जैसे सरकार जो छूट देती है, टाइम टाइम लिमिट देती है कि आप सुबह आठ से दस के बीच कुछ भी ला सकते हैं, या कोई भी जो टाइम लिमिट होती है वो अपडेट मिलती रहती है हमें, तो उसके अकॉर्डिंग हम कभी अगर बाहर जाते भी हैं तब हमें क्या करना है, और वापस से हम रिटर्न जब घर पे आते हैं तब हमें क्या करना है, तो वो चीज़ हम थर्ड स्लाइड में यहाँ पे ऐड कर देंगे। थर्ड स्लाइड में हम यहाँ पर टाइटल लिखेंगे वॉश your hands, है ना, वॉश your hands properly, या फिर अप टू, जैसे ब्रैकेट के अंदर हम यहाँ डाल देते हैं अप टू, यहाँ जैसे सिर्फ हम मेन चीज़ लिखना है हमें, ट्वेंटी सेकेंड्स हम डाल देते हैं, ट्वेंटी सेकेंड्स। तो इससे ही सामने वाला समझेगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। देखिए wash your hands twenty seconds, मतलब कि आपको हाथ धोना ज़रूरी है, और वो भी अच्छे किसी साबुन से। किसी भी साबुन का उपयोग आप कर सकते हैं, सोप का या सैनिटाइज़र का, या फिर डेटॉल हैंड वॉश, या जो भी किसी भी तरह के हैंड वॉश आते हैं आपको यूज़ करना है, आप कर सकते हैं। तो अब इससे रिलेटेड भी हम यहाँ पर एक इमेज बताना चाहेंगे, क्योंकि मीडिया का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है किसी के भी ब्रेन पर, उसको ज़्यादा समझ में आता है। ज़्यादा अगर आप यहाँ पे टेक्स्ट पूरा लिख देंगे तो वो चीज़ कोई भी पढ़ेगा नहीं, वो बोरियत लगती है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मीडिया का उपयोग कर रहे हैं। तो अब इससे रिलेटेड भी हम हैंड वॉश करने से रिलेटेड हम यहाँ पे गूगल और क्रोम पे आ जाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने वॉश your hands की जो भी इमेज है वो आ, हम देख रहे हैं, यहाँ पे सर्च कर रहे हैं।
तो सबसे बेस्ट जो इमेज है वो मुझे ये लग रही है, क्योंकि इसके अंदर सारी प्रोसेस जो है वो बताई गई है। और भी इससे रिलेटेड आ चुकी है हमारे पास, देखिए। तो यहाँ पर जो है ये वाली इमेज भी हमें अच्छी लग रही है, इसके अंदर नाइन स्टेप्स के अंदर बताया गया, तो इसे हम डाउनलोड कर लेंगे। देखिए इस पर टच करेंगे, फिर विज़िट जो आपको बटन दिख रहा है उस पर जाएंगे हम, तो ये उसके साइट्स पे ले जाएगा, वहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने वॉश योर हैंड जो हमारी थर्ड स्लाइड है उसके लिए भी हमने इमेज डाउनलोड कर ली है। तो हम यहाँ पर पिक्चर पे क्लिक करेंगे नीचे की तरफ, और यहाँ से हम अपनी इमेज को यहाँ से ये सेलेक्ट कर लेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। फिर इस इमेज को हम इसका साइज़ को बढ़ा देंगे और इसको सेंटर में रख देंगे। और जो ये हमारा टेक्स्ट है इसका भी बॉक्स को छोटा करके हम इसको सेंटर में अलाइन कर देंगे। तो इस तरीके से हमने तीन स्लाइड तो बना चुके हैं। देखिए, तो पहला वो पहले सबसे इंट्रोडक्शन में हमने बताया कि कोरोना से बचने के उपाय हम बता रहे हैं इसमें। तो किसी, किसी भी टाइप की आप स्लाइड बना सकते हैं, उसमें सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना होगा उसके बारे में कि आप किस टॉपिक पे जो है वो प्रेजेंटेशन या POWERPOINTPRESENTATION बनाना चाहते हैं। और POWERPOINTPRESENTATION का मतलब है कि अपने किसी भी टॉपिक को powerfully point to point present करना, ये होता है पीपीटी का मीनिंग। तो जैसे कि हमने फिर पहली स्लाइड, पहला उपाय हमने ये बताया स्टे एट होम, घर पे ही रहें। और दूसरा, अपने हाथों को धोते रहें हैंड वॉश से या साबुन से 20 सेकंड तक। और चौथा हम बताने जा रहा हूँ आप, आपको, देखिए इसमें हमने लेआउट थोड़ा अलग लिया था। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में double tap to add title दिख रहा है और उसके बारे में और टेक्स्ट लिख सकते हैं हम, और यहाँ पर हम उसकी इमेज डाल सकते हैं, double tap to add a picture. तो यहाँ पर हम टाइटल डालते थे पहले। देखिए अगला टाइटल हमारा होगा सोशल डिस्टेंसिंग। तो डिस्टेंसिंग हम जो है वो नीचे ऐड कर देते हैं, या फिर यहाँ पर भी हम ऐड कर देते हैं एक पावर।
सोशल डिस्टेंसिंग। और ये अगर हम ब्लॉक अगर नहीं कुछ इसमें लिखना चाहते हैं या फिर हम चाहें तो लिख भी सकते हैं strictly strictly follow government rules and regulations. तो ये हमने गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन इसको फॉलो करने के लिए यहाँ पे थोड़ा टेक्स्ट लिख दिया है। अब देखिए यहाँ पे हम अब इसके मैं फ़ॉन्ट साइज़ कैसे बढ़ा रहा हूँ वो भी आपको मैं बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले जैसे हमने बाहर क्लिक कर दिया है, वापस से हम उसी टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो इसे सिलेक्शन हो जाएगा और ये आपको चारों तरफ जो है वो डॉट्स मिल जाएंगे। अब जैसे ये डॉट मिल चुके हैं तो आप नीचे की तरफ देखिए, सबसे नीचे यहाँ पे ए प्लस का बटन दिया हुआ है। ए प्लस आप जितनी बार दबाएंगे तो आपके फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और ए माइनस से आप इसको घटा भी सकते हैं। तो ए प्लस हमें करने की ज़रूरत है यहाँ पे, तो हमने ए प्लस अपने हिसाब से कर लिया है। फिर बाहर क्लिक करेंगे दूसरी इमेज पे और सोशल डिस्टेंसिंग का भी हम थोड़ा फ़ॉन्ट साइज़ ज़्यादा ही बड़ा रखेंगे और उसको बी पे अगर क्लिक करेंगे तो बोल्ड भी हो जाएगा वो। तो और इसका साइज़ बढ़ाना है और बढ़ा सकते हैं या ज़्यादा नहीं, कम कर लेते हैं थोड़ा। अब देखिए इसी से रिलेटेड हमें एक इमेज को सर्च करना है और यहाँ पर हम ऐड करेंगे, तो उसको भी हम गूगल क्रोम से मैं आपको डाउनलोड कर लेता हूँ। सो फ्रेंड्स, सोशल डिस्टेंसिंग की भी इमेज मैंने डाउनलोड कर ली है, तो मैं यहाँ पिक्चर पे क्लिक करके उसे भी इंसर्ट कर देता हूँ। देखिए तो ये हमारी सोशल डिस्टेंसिंग की एक इमेज हमने डाउनलोड की है और जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि किसी भी शॉप पे आपने भी देखा होगा कि हर शॉप्स के आगे जो है वो सर्कल बना दिए गए हैं, जिससे कि कोई भी अगर आप प्रोडक्ट सामान ख़रीदने जाने भी जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको दूरी मेंटेन कर सक, कर सकें आप इजीली एक दूसरे से, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस है ये छूने से फैलता है, स्प्रेडिंग ये एक बहुत ही ख़तरनाक इन्फेक्शियस डिसीज़ है।
अब देखिए, और यहाँ पर आप ऊपर जैसा कि देख सकते हैं, डबल क्लिक करके भी हम जो है वो पिक्चर इंसर्ट करवा सकते हैं यहाँ पे। तो वो भी तरीका मैं बता देता हूँ आपको। तो इस इमेज को मैं अभी यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और डबल टैप करके हम इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए, डबल टैप करके ऑटोमेटिकली जो है वो पूरी इमेज यहाँ पर जो है वो सेलेक्ट हो चुकी है। देखिए तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग की भी मैंने इमेज यहाँ पे लगा दी है और उसके बारे में कुछ मैंने लिखा भी है। लेकिन जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ज़्यादा हमें टेक्स्ट नहीं लिखना है, वो ओनली जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वही हमें यहाँ पे बताना है। फिर हम पांचवी स्लाइड्स की तरफ चलते हैं। देखिए, तो यहाँ पर हम टाइटल अब अगला डालने वाले हैं, cover your face with mask और क्लॉथ। इसका मतलब है कि आप अपने फेस को कवर करके जाएं। अगर आपको कहीं जाना भी है, जाना जैसे ज़रूरी कुछ इम्पोर्टेंट काम है आपको, जैसे कि कुछ आपको लेने जाना है या कुछ बहुत इम्पोर्टेंट काम है, तभी आप पहले तो बाहर निकले, और निकले तो आपके फेस को मास्क मास्क से या कपड़े कपड़े से कवर करके निकलें। तो इससे भी रिलेटेड हम इमेज मैं आपको सर्च डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर यहाँ पे आपको इंसर्ट करके बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने थोड़ा पॉइंट में चेंज भी किया है। मैंने इसका हेडिंग दिया है use mask to cover your face, और यहाँ पर इसकी इमेज भी मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दी है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप पावर पॉइंट की स्लाइड को अपने मोबाइल में भी बना सकते हैं W P S office application का उपयोग करके। और साथ ही साथ में मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन भी, अवेयरनेस भी देने की कोशिश की है कि आप कोरोना से कैसे बच सकते हैं। तो सबसे पहला मैंने आपको यहाँ देख सकते हैं। अब इसी स्लाइड को अगर हमें पूरा प्ले करना है, लेकिन देखिए उसको हमको स्लाइड शो प्ले करने से पहले लास्ट की एक स्लाइड और हमें अभी जोड़ना बाकी है, तो वो भी हम जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम एक इमेज वाली स्लाइड लें या फिर हाँ टाइटल वाली स्लाइड ले लेते हैं। अब यहाँ पर हम टाइटल डालेंगे, क्योंकि देखिए आपकी प्रेजेंटेशन को सभी ने देखा है, इतने ध्यान से देखा है, उसको फॉलो किया है, तो आपको थैंक्स की स्लाइड आपको लास्ट में बनाना होगी, कंक्लूजन्स देना होगा, एक थैंक्स बोलना होगा अपने यूज़र्स को, थैंक्स फॉर वॉचिंग ऐसा हम लिख सकते हैं। और यहाँ पे नीचे एक और आप इमेज हम इंसर्ट कर देते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि देख सकते हैं लास्ट, लास्ट स्लाइड भी मैंने बना दी है, थैंक्स फॉर वॉचिंग, और नीचे मैंने फ्लावर्स की इमेज यहाँ पे लगा दी। तो इन फ्लावर्स की इमेज से हम ये कहना चाहते हैं कि आप भी इन फ्लावर्स की तरह खिलते रहें और स्वस्थ रहें और घर पे रहें। Stay home, stay safe. So friends, ये सब अभी इस, इन सारी जो सिक्स स्लाइड को हमें प्ले करना है अगर मोबाइल में ही, तो आप सबसे इधर नीचे की तरफ जो पट्टी है उस पर पहला ऑप्शन जो देख रहे हैं, बॉक्स बने हुए हैं छोटे-छोटे, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको प्ले पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे इंसर्ट, फाइल, प्ले, ट्रांजिशंस और डिज़ाइन, पेन और भी ऑप्शंस हैं इसके अंदर। अभी सिर्फ मैंने आपको बेसिकली स्लाइड्स, तो आपको करंट पेज और फर्स्ट पेज मिलेगा। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट पेज पे क्लिक करना है, बनाना बताया है और कंटेंट को कैसे आपको एडजस्ट करना है, इमेज इंसर्ट करना, ये सब चीज़ बताइए। इसमें और भी डिटेल्स आ सकती हैं। तो यहाँ पर आप प्ले पे जब जाएंगे तो देखिए पहले पेज से आपकी जो स्लाइड है वो रन होना चालू हो जाएगी। अब जैसे ही हम आगे की तरफ इसको बढ़ाएंगे, जैसे हम इमेज को बढ़ाते हैं अपनी गैलरी में, तो वैसे हम इसको एक सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, use mask to cover your face और thanks for watching. So friend, जैसा कि हमने ये पूरा प्रेजेंटेशन जो है वो बना लिया, अभी हम मैंने आपको छः डेमो स्लाइड बना के बताया है। इस तरीके से आप कितनी भी स्लाइड अपने हिसाब से दस, पंद्रह, बीस स्लाइड आप बना सकते हैं। अब मैं सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको बता दूं कि इस प्रेजेंटेशन को आपको पीपीटी को सेव कैसे करना है। तो सेव करने के लिए सबसे ऊपर आप पट्टी पर देख सकते हैं डन बटन दिया हुआ है, तो डन पे क्लिक करेंगे आप। तो डन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपका जो प्रेजेंटेशन है वो आपका व्यू मोड में आ जाएगा। और अब यहाँ पे ऊपर की तरफ देख सकते हैं एडिट के बाद एक बटन दिया हुआ है, वो सेव का बटन होता है, तो वहाँ पे क्लिक कर दिया हमने। और यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली इसने जो है वो नाम ले लिया है कोरोना से बचने के उपाय, और ये dot P P T X format में जा रहा है। तो इसको हम यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे।
देखिए सेव हो रहा है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपनी पीपीटी को सेव भी कर सकते हैं और इस टाइप से यहाँ पर आप पूरा देख पा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।